पैसे वालों के बीच में ये इंडस्ट्रियलिस्ट के रूप में जाने जाते हैं लेकिन पब्लिक ने इनका नाम रखा है गली का गुल्णा जो इने पसंद है उसकी इज़त करते हैं और जो ना पसंद है उसे जिन्दा जलवा दे हैं ये हैं श्रीवान फूरी सबजी काटना और लोगों को काटना दोनों इनके लिए एक जैसे हैं बारा साल की उमर में जेल चले गए थे इसलिए डर से इनका कोई परिचय नहीं है ये मौका देखकर चौका मारते हैं ये केशों के बॉडिगाट थे लेकिन आजकल उनके साथ का क्या कहा जाता है बिल्डर्स में नंबर वन होने के साथ साथ ये गुंडागर्दी में भी नंबर वन है जो सूरी कभी केशों के लिए काम करता था आजकल वो देवा का राइट हैं ये हैं कादर भाई हाई कोट के बाहर चाय की दुकान चलाते थे कोट जिसका फैसला नहीं कर पाती थी उस किस को ये बिना तारीख दिये बिना वकील की पीस दिये हुए सॉल्व कर लिया करते थे इसलिए इस कादर भाई की सबिज्जत करते हैं ये मारधार पसंद नहीं करते आजकल इनकी दुकान हाईवे पर है इसी आर रोड में एक नए बिल्डिंग का कंस्रक् आज देवा को मरते समय उसके मरने की आवास मेरे कान में सुनाई देनी चाहिए ए मेरे कान में सुनाई देनी चाहिए आजिम्स आए मिनाक्षी, मुंबई से तुम्हारे लड़के का लेटर आया है, जरा जल्दी आओ, मैं तुम्हें सुना कर जाना चाहता हूँ, मुझे बहुत काम है, जल्दी आओ, जल्दी आओ जिस घर में ताला बंद है, वहां क्या बात कर रहे हो? मिनाक्षी बहन तो अपने लड़के को ढूणने के लिए पहली बस से शहर चली गई है, अरे बापरे, कह रही थी कि चिठी भी नहीं आई है, और उसके पास पता भी नहीं है, अपने बेटे को कहां ढूणनेगी वह, अरे वह अपना गाउ नहीं है, कि किसी का नाम तो वो उसे घर तक ले जाएगा, इस चिठी में उसके बेटे का पूरा पता लिखा है, पता नहीं बेचारी, उसे शहर में कैसे ढूणनेगी? अरे क्या माजी, आप फोटो दिखा कर पूछ रहे है, यह मेरा लड़का है, कहां पर मिलेगा, ऐसे लड़का मिलता है, यह क्या कोई फिल्म का हीरो है? अरे क्यों आप सुम्झी सुम्हे धंदा खराब कर रही हो, जाओ जाओ जाओ, आगे जाओ, जल्दी जाओ, जाओ, तुम्हारा लड़का इस शहर में नया है कह रही हो, एक काम करो, जिस बस से आई थी उसे पकड़ कर वापस चलिए जाओ, पोजनी, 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 प वराय कर दो, लो लोब्धा रादrictरी औराद्टी। नattend usually, कर दो! बन्हार, बन्हार, बन्हुर्दी फ़र धिया इसाा चाएदा क época दे देंखर से उताले भाल मैंम पोड़, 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 अरे सुनो, सुनो, एके करके, एके करके अंदर जाओ, चलो, चलो, एके करके, ये शोर शरमा कैसा है? अरे, पीछे, पीछे हटो, बलू को मिलने के लिए सर, सर, देवा को जिसने खतम किया हो बलू, मैं उससे मिलना चाहता हूँ, लोग उससे मिलने के लिए क्यों आ रहे हैं? हमको उससे मिलना है, ये लोग गडबड कर सकते हैं, इससे पहले इन लोगों को अंदर कर दो, चलो अंदर डाल दिया है, बाहर कोई भी नहीं है, अब भी बलू का है, अरे भाई, हमें अंदर क्यों बंद कर दिया है, देवा को मिलना मुश्किल है, क्या उससे खत्म कर दिया, हो सकता है, बन्दू नामता कोई दूसरा आदमी फस गया हो, बन्दू अजिर्ट हाई भाई बार पार प्ना प्न मां प्न कि ऑाई द में अ बार में cौन चेलर साब तुम्हें बुला रहे हैं आओ बल्लू देखने में तो भूला भाला लगता है लेकिन काम बहुत खतरना के तेरे तुझसे मिलने के लिए बाहर सब गुंडे इंतजार कर रहे हैं तेरा कोई रिष्टिदार नहीं है क्या पहरे इसी लड़की हो तुम तुम नहीं चल सकती क्या सॉरी मा सॉरी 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 अन। पानी पीए तुम्हारी हलबडी देखके लग रहा है कि तुम कोई संसेशनल कंट्रोवर्शियल बात भोलने वाली हो एमाई राइट एक्जाक्टली साथू की शादी होने वाली है क्या तो तो जरूर को यातन को अधी पकड़ा हो या सर यह सब रूटीन बात हैं अब देखिये लाओ देखा देखा यह देखिये यह तो जैसे ब्रेट पे जैम लगाते हैं वैसे पीट पे हाथ फेर रहा है और उसके बेचारे बॉयफ्रेंड को कुछ पता ही नहीं है कितना नॉंसें हाई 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 है यहाई है आपने हमें पकड़ ही लिया हम लबर्स है लेला मजनु के बार मैं अनुश और यह शीला आ या या फिर यह कौन है something closer friend हम दोनों के प्यार में ब्रेश बनके यहीं तो खड़ा है यह प्रेश बनकर खड़ा है ठीक हैं अगर गारी पीट पर ही वार कर दिया तुम दोनों ने दोगा दिया है मुझे अब जा रहा हुए आज से अरे रूप कहा जा रहा है किस तब इस लड़की की वज़े से वहां इससे चोड़ूगा नहीं सर मैंने वहां से दोड़ना शुरू किया और यहां आके रुकी हूं मैं रिपोर्टर बन सकती हूं न सर मुझे कितने माक्स मिलेंगे हम लोग रोज इसी तरह से होटल में पार्क में सब जगे देखते रहते हैं अच्छा सुनो न्यूस कैसी होनी चाहिए अरे न्यूस ऐसी हो कि अच्छा देखा भी नहीं मैं अंदर आना चाहती थी लेकिन उस चौकिदार ने अंदर जाने ही नहीं दिया पूछता है क्या वकाम है लेकिन कैसे समझा थी कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूं करके उस वक्त मैंने सोरे कहा दिया था ना फिर अब आप मेरे इंतिजार क्यों कर रही है ना git तो कौनसी तसवीर फोटो है क्या मुझे याद आया एक फोटो रखी है मैंने देखिए किताबे उठादे से मैं ये फोटो भी साथ में आ गई होगी मुझे भी ध्यान दखना चाहिए था चलिए मा मैं आपको आटो में छोड़ देती हूं कहा जाना है इस बादिश के पाने से पूछो कि तुम कहा जा रहे हो तो ये क्या जवाब देगा मैं भी उसी तरह हूं कहा जाओंशार हूं मुझे कुछ भी नहीं पता है अप यहां के नहीं है क्या अप कहां से आई हैं यह से मिलने आ आए हूं ओ आपके बेटे ने बुलाए आपको नहीं हम उसे ढखोड़ने के लिए आयए हूं अप आडर्रस बता कुछ नहीं बेटी मैंने इस शहर में जब से कदम रखा है तब से हर एक से पूछ रही हूं मेरे बेटे के बारे में लेकिन कोई भी मुझे ठीक से चवाब भी नहीं दे रहा था तुम बहुत अच्छी हो बेटी तुमने मुझे इज़त दी मेरे साथ त्यार से बात की मुझे बहुत अच्छा लगा ये बताए आपके गाउं का नाम क्या है फिरुन वेली चिला में मुनची पट्टी गाउं में आप अपने लड़के को ढूरने के लिए अकेली आई है वो अरे बेटा पेड़ पर मत चड़ो नीचे गिर जाओगे मेरी बात मानो मैं बोलते जा रही हूं और तो पेड़ कर चड़ता ही जा रहा है ना अपनी मा से नाराज है और क्या सारा गाव मेरा नास दिखने आय था तुम्हें बुलाए था तुम नहीं आई जाो तुम से बात नहीं करूँ गा सच्छ में बात नहीं करेगा बात कि झीत heck फादो ही है कि फॉलता ही सब्सक्यां रहे है टॉप दोभाई खत्म हो गई थी इसलिए नहीं आप आए है क्यों खुद ही जाकर नहीं ला सकते क्या ए उनकी तब एक खराब्या जानता नहीं है गमर फिल दिलाने वाली थी तूने दिलाये क्या सिन्Jim मुझे लगा रही है कि दूकरहणीन Just मुझे मसकाल लगारी हो ठीक है मैं उतरता हूँ पर तुम्हें नाच ना होगा मुझे LOL होगा अब मुझसे कैसे होगा बेटा तो फिर मैं नीचे नहीं आने वाला है भगवान तो भगवान को याद करके नाचना शुरू कर दे पाप्रिबाप तुझे मनाने के लिए मुझे इसी तरह हमेशा नाचना पड़ेगा क्या हा मा मैंने तुमसे कितनी बार कहा इसे पल्लु में बांध कर मत रखा करो आखिर ये सीखेगा कैसे गलती मेरी है तो फिर मां को क्यों डाट रहे हो तुमने मुझे चौतिक अक्षा तक पढ़ाया अगर चालीस वे तक पढ़ाये होते तो आज मैं कुछ कर रहा होता है न मा अरे हलबा खिलाने की कोशिश की स्कूल में पढ़ाई करते वग खाना पीना नहीं चलेगा यह कहकर गुरुजी मां को डाटने लगे तो मैंने पत्थर उठाकर गुरुजी के सब्सक्राइब मार दिया सुन तेरी मां घर पे तुझे खाना खिलाती है स्कूल में भी खिलाईगी यह आप कैसे बाते कर रहें नाम लेने से आख थोड़े जलती है चिलम पीना सहत के लिए अच्छा नहीं है वो ना शरीद के लिए खराब है अरे सुन तुम लेकर आया क्या उसे ना दान पेटी में डाल दिया चिलम को नहीं चिलम के पैसों को भागल हो गया क्या अरे उसक चिलम लाने को मैं तुमसे प्यार करता हूं ना है कि देदू पापा को तुम इनकी बातों में फच जाती हो और यह तुम्हारी बातों में फच जाते कैसे पति-पत्नियों पापा आप मुस्कुराते वे बहुत अच्छे लगते हो मुझे मेरे बेटे की नजर लग गई मेरी नजर उतारनी पड़ेगी मुच्छ सफेद हो गई आपकी और नजर उतारने की बाते करते हो आप तो नाटक में ही राजा बन सकते हैं यहां पर नहीं इस उमर में यह सब शौभा नहीं देता चलिए खाना खाईए आप हमेशा से राजा हैं मैं आपकी नजर उतारता हूँ मेरा बेटा कौन हो पंचायद बोड साय हो क्या भाई आरे हां मैं मक्की मच्छरों को मारने के लिए आया हूँ किसी पंचायद बोड से इस तरह कपड़े पहन का कोई आया है क्या क्यों मामा आप मुझे नहीं जानते हैं मामा अभी भी नहीं पहचाना कौन हो आये मिनाक्षी मामी आपने मुझे नहीं पहचाना चहरा तो जाना पहचाना लगता है कि तुम्हें कहीं देखा है मकर तुम हो कौन कैसे लोग हैं अपनों को भी नहीं पहचानते अरे आनंद माई ये कौन है पूरे परिवार ने दारूप यह क्या जरा दिमाग पर सब्सक्राइब नहीं हरा है दिल पर नियत नहीं हरी है कोफ तभीयत नहीं सन्याजी अरे यह तो अपना सन्याजी है कैसे हो बेटा किसे कुर्सी तो बैटने के लिए मैं चाय लेकर आती हूं बैठो यह कैसा पेंट है अपने भाई का पहन कर आगे क्या भाई का मामा दूर दर्शन देखने से कुछ नहीं होगा कभी कभी एम टीवी देखा करो दिस इज बर मोडा क्या मैं मनाजी पट्टी में रहने वाला हूं मैं मुंबई सीटी में रहता हूं वहां पर ऐसे ही कप करते हो वह काम काम का क्या है खुद का बिजनस है बहुत काम है काम क्या है यह लोग तो पीछे ही पढ़ गये वह अपना बिजनस समझ में नहीं क्या टोपी पैनाने का काम करता हूं टोपी की दुकान है सेल्फ इंप्लॉइमेंट वो क्या होता है यह इंगलिश है यार तेरी समझ में नहीं आएगा अब सवाल मत कर यार यह लो बेटा चाल पीओ कितना संदर लगता है मेरा पेटा यह यह चश्मा इससे दयते ना। सन्यासी तुम महीने में कितना कमा लेते हो नियरे में चाल पैसे पहले अपते में ज्यादा पैसे मिलते आं आकरी आपते में सिर्स बोनस मिलता होगा है दशहरा के समय बोनस नहीं मिलता है मामा लेकिन दिवाली में तो पर्स भरवर के मिलता है शोब के सेल में एलेक्शन की भीड में मंदिर के तेवहार में बहुत कमाई होती है सारे तेओहरों में बोनस मिलता है ये तो अलगतरा काम लग रहा है फिर तो मंत्री और पुलिस वालों को भी जामते होगे सही का मामा पुलिस की नजर मेरे उपर 24 गंटे रहती है अगर मैं मिल जाता हूँ तो खुश होकर ले जाते हैं इतना प्यार करती पुलिस तुस्से इतना ही नहीं हर पुलिस वाले के ओफिस में मेरी फोटो उनके फ्रेम में लगी रहती है अरे बेटा अपना काम मेरे बेटे को भी जाएगा अनन यह बहुत कठीन काम है मेरे भाई इसे सिखने के लिए मैं चाइना गया था अगर मैं यहां ज्यादा दे रुका तो मेरे मुझे सारा सचुकल वा लगे मैं चलता हूं मामा जी मामी आजकल मेरे राइस खाना बन कर दिया है सिर्फ पीजा बर्गर कभी कभी खिचडी डाल बट्टा अभी मेरा खाने का मोड नहीं है मुझे जाना है मामा तू कह रहा है तू बहुत सारा काम करता है अपने लिए गाह में एक मकान क्यों नहीं ले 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 ता बेका अब मा अरे खेत खलियान दो मुट्टी बर्धान नहीं नहीं हरी एक होग तबीयत नहीं मैं कभी कार में बैठा नहीं हूं मुझे घुमा देना कहीं भी छोड़ देना मैं आ जाओंगा चल बैट अरे ऐसे नहीं वे इस तरह बैटना पहले पताना चाहिए नहीं कमाल का है यार चल आनन गाड़ी में बैठकर कैसा लगा मुझे तो बहुत मसाया मुझे लगा मैं हमेशा इसे ही चलता रहूं तू भी मेरे साथ मुंबई चल मुझे एक साथी की जरूरत है मुंबई अभी नहीं कुछ दिनों में पापा की तबियर ठीक हो जाएगी तो उनके साथ ही पुछना तेरी आवाज देते ही मैं तेरे सामने आ जाऊंगा नहीं यह रख ले तेरे काम आएगा नहीं चाहिए रख ले ना मैं जल्दी में था ना इसलिए तेरे लिए कुछ नहीं लाए तुझे जो पसंद होगा वो खरीद ले ना लीची दी दी लीची कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा आपको अधा कोई मेरे पेटे आनन साघर को बुला चल्दी वो आभी आँ जाएगा मैंने कहा है बाँ, टीयनॐ प्यार कर ले नहीं तो पचिताए गारे प्यार कर ले नहीं तो फासी चड़ जाए गारे मा तु मेरा इंतजार कर रही थी ना मैंने सन्यासी से कहा मा मेरा इंतजार कर रही होगी तो बोला चलो मेरे साथ बाद में चले आना उसने सारा गाउं घुमाया मेरी बात ही नहीं सुनी मा, वो सन्यासी है न, वो कह रहा था कि अभी मेरे साथ मुंबई चलो मैंने उससे कह दिया, कि पापा की तबियद ठीक हो जाए फिर मा, पापा, हम तीनों एक साथ मुंबई आएंगे, मैंने सही कहा न मा मेरे जाने के बाद तुम लोग लड़ रहे थे क्या, इसलिए नाराज हो दोनों मा, मैं अभी एक ऐसी चीज दिखाऊंगा कि इतनों खुश होकर नाच नहीं लगेगी, देखना चाहती क्या देखना मा, ये ले पहन ले इसे, तुने कहा था ना, पापा ने मंगल सूतर के सिवा कुछ नहीं खरिद के दिया, इसलिए मैं ये मोती का हार लाया हूं मा पैसा कहां से है, यही सोच रही हो न, वो अपना सन्यासी है न, उसने जबरदस्ती सौ का नोट डाल दिया, कहा अपनी पसंद के कोई चीज खरिद लेना, मेरे पास तो सब कुछ है न मा, इसलिए मैं ये हार ले आया, सिर्फ तेरे लिए नहीं मा, पापा के लिए भी कुछ लाया हूं, क्या लाया हूं बोलतो, तुनी बता सकती, पापा उसे देखते ही फट से उड़ जाएंगे, पापा, मैं आपके लिए क्या लाया हूं देखो तो, आपकी मन पसंद चीज है, हाँ आपने एक मांगी थी ना मैं दो दो लेके आया हूँ यह क्या है पापा छोटे बच्चे की तरह धूग गिरा रहे हूं चलो साफ करो कोई बात नहीं मैं साफ कर देता हूँ कि आज मैं आपके मुँ में चुरू ट्रकेट चलाऊंगा हाँ पापा कि मां देखो न मां कि मां क्या हुआ मां क्या है क्या चलाए क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ कह व पाहां कह को आफिराल। कह जए, कह पाहा, फो गटॉरी कह एंदे सब स्गी Łba कह detention कह एंदे अजिए, आफ, कह एंदे बाहा दो बाहार मुछeld बाहा दोच και ले एंदे हॉ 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 अरे आनन तुम यहां क्या कर रहे हो वहां तुम्हारे पिदाजी की मौत हो गई है और तुम्हारी मा को लोग परिशान कर रहे है सिंदूर मत पिटा हो यह सब तो करने ही पड़ते हैं देखो मेरी मा की क्या हालत हो गई है तो दुनिया के रीति रिवाज है क्या रिति रिवाज है देख नहीं रहे हो मेरी मा के हाथ से खून आ रहा है नहीं चाहिए तुम्हारे रिति रिवाज चाओ तुम्हारे रिति रिवाज चाओ तू कुछ नहीं समझता तू हट यहां से मैं नहीं अटूंगा लगता है यह बात नहीं मालेगा मा तुझे है ना मैं कभी ना तूटने वाले चूड़ी लेकर आऊंगा तू देखना माँ सोला सत्रे अठरा यह क्या है सेट जी यह सब रख लो और मुझे वह कंगन दे दो चिल्लर के बदले सोने के मिलते हैं जाकर खरीद ले मुझे वोने चाहिए सिर्फ वो कंगन चाहिए इतने पैसे में कंगन आते हैं क्या पागल हो गया है मुझे यह ही चाहिए रुक रुक आनंग क्या कर रहा है देखो इलमा पहले इसे अब लोग कैसे तोड़ेंगे देखता हूं अगर उनमें ताकत है तो तोड़के दिखाए कोई भी नहीं तोड़ सकता इसे यह गलत है बेटा मिनाक्षी मेरे लाख मना करने के बाद मी यह नहीं माना और कंगन उठाकर भागाया यह तुने क्या किया बेटा तुरुक माँ भगवान सुन आप सब मेरी मा को रूला रहे हो मैं चोड़ी करकर लाया हूं पैसे देकर लाया हूं न अरे तूने जो पैसे दिये थे उसमें तो कंगन खरें आप मां क्यों उसको कंगन दे दिये बोलना मां क्यों दे दिये कंगन मैं तेरे प्यार को समझती हूं दूसरों की चीज़ पर नजर नहीं रखनी चाहिए यह गलत है बेटा तुझ अ अब कमाने लगेगा ना तब मा को कंगन पहना ना हां भगवार ने हमें हां हाथ पैद दीए है तुझेने के लिए रास्ता भी दिखाएगा तुझ खुझ कमाने तुझ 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 कमाने तढ़ कमाने तढ़ कमान बिखत में होती हैं मोंबाए, मोंबाई, मोंबाई उत्रो जालते करो मोंबाई, मोंबाई इसी तरह से वह वहां से ये сам चला आया ठीक है बेटी अब चलती हूँ क्यों मा जी मुझे मेरे बेटे को ढूड़ना है न अब बारिश भी रोग गई है मैं चलती हूँ बेटी कहां जाओगी मा मैं मेरे बेटे को ढूड़ने आई हूँ न उसको ढूड़कर गाओं ले जाना है मैं चलती हूँ बेटा इतनी रात मे कहां जाएंगी आपके लड़के को ढूरने के लिए मैं मदद करूंगी आपके तवित खराब है बहार ठंड में जाएंगी तो तवित और खराब हो जाएगी पहले मैं आपको गरम कॉफी देती हूं ठीक है ना नहीं चाहिए बेटी यहां बैठीए नहीं बेटी फिर वहां आपको यहीं अच्छा लगता है तो यहां बैठीए आराम से हां मैं जाके कॉफी लाती हूं अरे तुम कौन हो कौन हो मिनाक्षी मिनाक्षी मदुराय के मिनाक्षी गाव का नाम बताओ मुनन जी पट्टे मुनिम जी का पेट यह क्या है पेट नहीं मुनन जी पट्टी तिरुन वेली है ना तिरुन वेली जिला हां क्या कहा जिल्ला ठीक है छोड़ो तुमने बराबर जवाब दिया तुमने मुझे हिज़त भी नहीं दी और मुझे नमस्ते भी नहीं किया ओ तो नमस्ते करना है क्या नमस्ते भाई कौन है तुम कौन हूँ यहां आओ सब लोग अरे दादी को यह नहीं पता कि मैं कौन हूँ इन्हें मेरे बारे में बताओ हरीश दादी हमारे घर में एक औरलक्स की बॉटल थी उसको छोड़ी करके यह सब अकेले ही खा गया मैंने सिफ 10 परसंट दिया था दादी उनकी बातों पर भरोसा मत करना मेरा पेट देखो मैं इतना खा सकता हूं क्या मैं इतना नहीं खा सकता वो सब जूट बोल रहे थे जूट बोल रहा है तुझे मैं बहुत अच्छी तरह जानती हूं गेस्ट के सामने बेइज़द ही करती है मैं तेरे को देख लूँगा अच्छा अच्छा मुझे मानने आ रही है भागो आना इधर तुमरा भाई है क्या वाप रे ये मेरा भाई इस तरह का भाई होगा ना त पर बाहर निकालते हैं उसके बाद उससे जब चाहेंगे अपनी मर्जी से खत्म कर देंगे यह प्लैन भी सही है बोलो ठीक है मैं देखता हूं उस बल्लू की केशफ खुद बेल करवा रहा है यही है मेरा बेटा आपके बेटे का नाम क्या है आनन आनसा का नाम है मेरी तरह खुबसुरत है क्या सामने देखोगी तो और भी खुबसुरत है आप सही कह रही है इश्वेदा तो मुझे यहां क्यों लेकर आई है पुलिस ने खुनी बल्लू को अरेस्ट किया था वो बेल पर बाहर आ रहा है हम उससे मिलेंगे उसका इंटर्व्यू लेंगे बहुत इंट्रेस्टिंग न्यूज बनेगी तुझे क्या लगता है उसका इंटर्व्यू ले पाएंगे इन गुंडों के बीच में अगर इंटर्व्यू लेने गए न तो हम लोग गए काम से कल सुबह के न्यूस पेपर में हमारी फोडो छपी होगी कि हम नहीं रहे हाँ आज का दिन तो गया अगर आज हम इसे डूड़ने जाते तो शादी मिल जाता और फिर उसके मां के पास ले जाते तो वो बिचारी खुश हो जाती अब यह लोग बल्लू को कहां ले जा रहे हैं चलो चलते हैं यहां से आओ बल्लू मैं तेरा ही इंतजार कर रहा था दस लोग तेरे साथ घुमते हैं यह देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आओ बैठो चाचा तुम भी बैठो अरे मुझे बिठाओ रहे मैं रही अरे सुनो वकील तुमने बता दिया न मैंने बता दिया मकर यह ठीक से जवाब नहीं दे रहे आप नहीं बता दीजिये न बल्लू कल बहुत अच्छा दिन है कल मेरे पास काना और बेरे साथ ही रहना मैं तो चाचा की दुकान में काम कर रहा हूं ना आप अतने दिनों तक तुने चाचा की दुकान पर काम किया था कोई बात नहीं लेकिन आज तु इस शहर का बहुत बड़ा विआई-पी बन गया है अब तु चाहिए की दुकान पर जूठे किलास धोकर ट मेरे साथ क्या मिलेगा वही चै की दुकान वही भट्ती की गरमी ये सब ठिलना पड़ेगा मुझे कोई तकलीफ नहीं है अगर आपको तकलीफ है तो मैं दूसरी दुकान ढूंड लुँगा लेकिन मैं ये काम नहीं करूँगा, मेरी माँ ने कहा है, दूसरों को मार पीट के बिरियानी खाने से अच्छा है, खुद की मेहनत की कमाई से दाल चाओ और खाओ, मुझे मारधार पसंद नहीं है बल्लू, अरे तुम्हें क्या तकलीफ है, मुझे बताओ, आज बल्लू बोले तो सब लोग जानते हैं, तुने आज बहुत नाम कमा लिया है, और जब तक नाम रहेगा, पैसा छाप मेरे भाई, इसी को माइंडिस्ट कहते हैं मुझे नाम और पैसे दोनों नहीं चाहिए, मुझे जाने दो मैं समझ गया, तु मेरे साथ काम नहीं करना चाहता है, जाने दे, मैं तेरा चेला बनकर रहता हूँ, ये चलेगा तुझे मेरी बात सुनो मैं किसी का गुरू नहीं हूँ किसी का शिश्य भी नहीं हूँ और मुझे आप लोगों की जुरुत नहीं है मैं गाउं जा रहा हूँ अपनी महा से मिलने चलता हूँ अरे तु गाउं जाएगा कैसे बोल वकिल इसको सुनो बल्लू तुम अभी जमानत पे बाहर आए हो केस अभी भी चल रहा है जबते केस खतम नहीं होगा तुम शहर से बाहर नहीं जा सकते रोज सुबर शाम पुलिस टेशन जाकर तुम्हें दस्तखत करने पड़ेंगे पता ह यह सब मैं जानता हूं चाचा ने मुझे बता है केस खत्म होने तक मुंबई से बाहर नहीं जा सकता पर इनके साथ काम करने तो नहीं कहा ना चलो चाचा चलते लगता है बहुत कड़क बिस्कुट है बाद में चाय में डुबो कर खाएंगे प्रिया चलना फिल्म देखने चलते हैं सब चलोगी ना ए बहां देखो इंगली फिल्म की तरह क्या मस्वाई चल रही है अरे यह तो तेरा लबर भासकर है ना यह तो वही है मेरा भाई उसे पीट रहा है बाप्रेबाब पकड़ इसे अगर मेरे भाई ने मुझे इस साल में देख लिया तो मुझे बार डालेगा बिंदी दे क्यों मेरी बेंसे शादी करेंगा तू कराता हूं तेरी शादी यही तुझे तंग करता है ना यही तेरे पास बार बार आकर तूसे प्यार करने के लिए बोलता है ना यह जूट बोलता है ना सच बता तो इससे प्यार नहीं करती है ना तू एक बार बोल इससे प्यार नहीं करती है कि इस से खत्म करते हैं और अभी क्या करें इस लफांगे को तुन यारा करती हुआ तुझे समझ में नहीं आ रहा तुमने कोई गल्लो के बारे मैं जानते हो ना नौ सब नमस्ते करो नाम सावन बताएंगी तो वह समझ जाएंगे चलता हूं देदी बता देगे ना वहां देख वह हमें घूरे जा रहा है शकल से तो गुंडा लगता है मुझे तो लग रहा है कि वह जरूर बलू का आत्मी है कल के पेपर के हेडलाइन में हमारा नाम आएह गा, चाहिए यह अ क्वर गूला। यह लीजित का सबुश कर लेगा आपकसदर के दाइका बेखानि शादिया ल्रेशा क क्राई Quemniaत्वें का बचाओ बचा था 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 पीछा क्यों कर रहे हो तुम्हें पता है मैं कौन हूं शायद बलु को जानते ही होगे ना मैं उसकी लवर हूं भावी पढलु मेरा भाई अश्वा पेरी भावी हुई ना उठ जाओ भावी भावी रुके तो रुको तो आप चल के जाएंगे तो भाई को पता चलेगा मुझ नेहीं भावी आप एसा मत बोलिए अगर आप मेरे ऊटो में नहीं बैठेंगे तो बलु मुझे मार दाले गा आयए ना बावी तुम मुझे पका रहे हो अपका है आप कशल मेरा थी बोल रहे हो तुमने यहां क्यो उपना तुम यह पीनि है नहीं भावी वह जाव पीके आ कॉन आप नाराज हो तो मुझे दो थपड़ मालो चलो लो तो तु और यहां रही है तो भाई आप नराज हो देंकर भाई खुद यहां रहे हैं बाभी भाई को बोलना कि आप चंदू के आटे में आई हो मैं यह मौका नहीं छोड़ूंगी इसका इंटर्व्यू लोंगी तो सेमिस्टर में पास हो जाओ ए छोटू जरा माचीस तो दे मुझे क्या कहा मैं तुझे माचीस हूं क्या सुनले बल्लू अगर नियम से देखा जाए ना तो मैं तुझे चार-पांच दिन का सीनियर हूं ज मंबगें यहीं लिखोगी न किया मुझे युफाग क्या उसका संबंद मैं लिखोगी और उसे पढ़कर लोग उससे डरने लगेंगे क्यों करती हो ऐसा एक अच्छे आदमी को अच्छा आदमी रहने दो न सर, सब प्रेस रिपोर्टर एक जैसे नहीं होते बुरे को अच्छा लिखे तो वो अच्छा आदमी बन जाएगा क्या मेरे अनुबह से आधी भी नहीं है तुमारी उमर देखो बेठी मैंने अपने बाल ऐसे ही सफेद नहीं किये है और एक बात बताओं तुम जैसा सोच रही हो बल्लू ऐसा आदमी बिल्कुल नहीं है वो इंटर्विव नहीं देगा तुम जाओ यहां से जाओ कौन थी चाचा वो लड़की मेरा नाम लेके आपसे क्या पूछ रही थी तुमारे बारे में पेपर में लिखना चाहती है आज कल तुम्हें डूडने के लिए पुलिस वाले आ रहे हैं अकबार वाले आ रहे हैं मुझे गुंड़ा बनने की क्या जरूरत है तुझे बेरी बात समझ में नहीं आ रही है सुनो बललू इस शहर में बड़ा आदमी बनने के तीन ही रासते हैं या तो राजनीती में चले जाओ या सिनेमा के हीरो बन जाओ या अपने हाथ में तलवार उठा लो राजनीती में जाने के लिए हीरो बनने के लिए थोड़ा वक्त लगता है पैसा भी खर्चोता है और जो थीसरा रास्ता है वो बहुत आसान है शहर के सबसे बड़े गुंडे को खतम करके एक दिन के लिए जेल चले जाओ तो इस शहर के सबसे बड़े गुंडे बन जाओगे जैसे तू बन गया मुझे इसकी क्या ज़रूरत है मैं मेहनत करके अपना पेट पाल रहा हूँ न ये तुम्हारी सोच है लेकिन दुनिया की सोच अलग है देखो बल्लू अब तुम्हें बहुत समभल के रहना होगा और देखो मेरी जानकारी के बना किसी से बात मत करना कुछ भी मत बोलना तुमारी भलाई के लिए बोला समझ गये ना थोड़े दिनों के लिए मेरी खातिर इतने दिनों तक आपने उसे छोड़ रखा था अभी मुझसे पूछने की दूरत नहीं है अगर बल्लू मिल गया तो उसको वही पर खत्म कर दो सर, और कितने दिन तक बल्लू केशव की चत्रचाया में है वो कहां जा रहा है यह सब बराबर नौट करके उसको साफधानी से खत्म कर दो मुझे जल्दी कहां जाना है सर, महां से मिलना है हब यह सोचने दें कि बल्लू केशों के पास है तो फिर वो कहां है वो तो कादर भाई की दुगान पर है बॉटिस सर शरी डिस्काउंट का अटिसम 그렇게 family स्का वेल्दी नहीं लिए पॉलिटे कल में नहीं कोई हालिड टूर भाई अओन वंधिर कसा लिए अम्म्लेजिया मैंधियों यह लीजिया मैड़ है लेज यह लेजियाkol Judal मेरे जान पहचान वाला है उसकी तस्विर और पता इसमें अगर आप देखे तो मदद कीजिए सर अगर वह मिले तो मुझे फोन कीजिए का सर इसको कहीं देखा है मैंने बलू सिंसेश्टर कॉंटुवर्सी सर सर आपको देखकर तो सब डर जाते होंगे सर मैं आपसे चलते हुए आपसे सवाल पूछती हूँ पहले हम आपके बायोग्रफी से शुरू करते हैं आपके का नाम क्या है अरे मैं टेप रिकॉडर लाना भूल गई एक मिट सर आप में दिजार कीजिए मैं आ रहे हूं प्रिया टेप रिकॉडरल चल्दी वो देख बलू जा रहा है चल्दी देना वो देख में वहां आपके तो मुझे मुझे गलती होगी स्टॉपिट मुझे मुझे माफ कर गाली दिना है तो दीजिये पर हिंदी में दीजिये ता कि समझ में तो आये इस पॉइल में मैं कपड़े साफ कर दूंग आपके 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 अरे याद अपने आपको क्या समझ रहे हैं अंग्रेज की अला मुझे पांच वाला स्टैम चाहिए क्या बात है हमेशा इस पोस्ट आफिस में भीड होती है लेकिन आज तो भीड नहीं है अरे यह तो बल्लू है वहां से भागकर अब तुम यहां आ गए मैंने ऐसे कौन से सवाल पूछा जो भागकर यहां आ गए मैं हो डरी है मत लिखिये लिखिये जब आपका हो जाए तो पेन मुझे दे देजिएगा एड्रस लिखना है ओके अरे वाग आप रोड पे अकेले जा रहे थे लेकिन मुझे यहां आने के बात पता चला कि आपके पास इतने बोडिकार्ड है आप बहुत बड़े आदमी है आप क्या लिख रहे हैं सर ए वोस की लवर है उसको ज्यादा घूर माँ प्यारी मा को साधर प्रणाम ओ प्यारी मा को ठीके ठीके मैं यहां बहुत अच्छा हूं आप तो बहुत अच्छे हो लेकिन आपकी हिंदी तो खराब है आपको हिंदी कौन सिखाएगा ठीके ठीके आपको पॉसनल मैटर है मैं क्यों टांग अड़ा हूं हो जाए तो पैन देना आप आप क्या कर रहे हो गम तो यूज कर सकते हो ना मैं हेल्प यू अब से जरूरी बात करनी है सर प्लीज सर अब गुंगे हैं यह लड़्टियों से बात नहीं करेंगे यह पूस्ट ऑफिस में बात नहीं करेंगे बोलिए सर इस इस दो बात दो बात मुझसे नहीं करेंगे क्या अब है जाचा वो लड़की जो करनी ठीक नहीं कर रही है कौन सी लड़की वह जो मेरे बार में पेपर में लिखना चाहती थी वह लड़की ओ क्या बोली वह मार्केट में मुझे देखते ही मेरे पीछे पड़ गई अकेले बात करना चाहती है प्यार का खेल शुरू हो गया तुमने कुछ बोला तो नहीं आपने कहा था ना कि सावधानी से रहना इसलिए मैंने कुछ भी नहीं कहा ठीक किया जाके अंदर सामान रख तो जो बात ये चाचा से बोल रहा है वही बात सीधी तरह मुझसे आकर बोलता तो क्या होता डिटेल में पूछता हूं किस जगह पर क्या उस लड़की ने किस जगह पर धक्का मारा अरे हम लोग जहांसे नारियल खरीटते हैं ना अच्छ दुकान के पहले मैं यह नहीं पूछ उस लड़की ने तुम्हारे बदन पर कहां धक्का मारा यहां कंदे पर जानता है छिपकली बदन पर गिरे तो मनुसियत आती है उसी तरह लड़की भी तुरे रेदे मैं देखता हूं कल से तू बार्केट में जाना मैं जाओंगा तू यहां रहकर आटा पिसना ठीक है त समय भी भगभा कर रहता है सुनो आनंद मैं पोस्टमेन मामा जी तुम्हें खत लिख रहा हूं तुम्हारे लेटर मिलने से पहले तुम्हारी माह समयारी दूझने के लिए मूंबई चली गई वो तुम्हें धूडने के लिए बिचारी कहां-कहां भुठक रही होगे मुझे बहुत ड़र लग रहा है तुम्हारी उसे मुलाकात हुई या नहीं मा क्या हुआ बलो मेरी मा मुझे धूडने के लिए मुंबई आ गई है मुंबई कैसे आ गई सब्सक्राइạt गवले से पेला वह वहां से निकल गई तुम्हें ठोना रही मेरे कावोuse के पोस्त में मुझे चित्थी लिखी तुमने दुकान का पता लिखा था अगर यहां का पता लिखा हो था तो गिशिक को Gandhi मुझे बुला ले थी इसलिए पता नहीं लिखा था यह तुमने क्या कर दिया बल्लू इतने बड़े शहर में तुम्हें कैसे डूंडेगी वह और हम भी उनको कैसे डूंडेगे यह तो बहुत बड़ी कड़बड हो गई यह बात तो मुझे भी समझ में नहीं आ रही है आज तक बगल वाले गाउं में भी मेरी माँ के लिए नहीं गई अब इतने बड़े शहर में मुझे कहां डूंडेगी कहां भटक रही होगी अरे माजी आप यहां पर कैसे मेरे बेटे के बारे में कोई खबर मिली क्या यह देखिये माजी आपके बेटी की तस्वीर और पता इसमें छपा है यह मैंने सब को दे दिया है इसमें मेरा फोन नंबर और एड्रिस भी है अगर किसी को खवर मिलेगी तो मुझे पता चल जाएगा आप चिंता मत कीजिए आपके बेटे के बारे में कभी भी फोन आ सकता है आप घर से मत निकला कीजिए नहीं जाएगा तू छोड़ो चाचा मैंने कहाना मेरी बास तो मुझे जाना है अपनी मां को ढूनने के लिए धित रात क्या देखना अभी मच जाओ कल चलेंगे हम सब मिलकर ही मां को झूनेगे एह मैं खूदी ढून लूँगा मां को किसी की जरुष नहीं चाचा ये लोग कों है मारके जाते वाक्त अब है को यहां मेरे पीछे है को मियसे मुझे चाथ चांचा इसको समझा हिए आप क्या चाथ क्या बागत है तुझे साथ रहता तो सूरी के लोग तुश्थार हात नहीं उठादे तू उनके साथ नहीं रहना चाहथा लेकिन केश्व ने तुमारी सुरक्षा के लिए नहीं को तुम्हारे साथ भीजा है आँगे नहीं की आल Darling किया हुआ है तुम्हें जाल में फसाने के लिए सूरी नहीं सिर्वाइeger कुछ नहों हुआ इसलिए हम तुम्हारे साथ रहते हैं यहां काम करने आया किसी से लड़ने मुझे ढूंटे हुए मेरी मा मुंबई आ गई है मुझे अपनी मा को किसी भी तरह ढूंडने और उससे मिलना है अपनी मा से मिलना है कि नहीं तो उसके लिए क्या मुझे चाकु रखके घूमना पड़ेगा यह नहीं हो सकता रुक जाओ जाने अंचाने एक बार तुमने चाकु उठा लिया है इसलिए तुझे हमिश्य खत्रा रहेगा जिंदा रहेगा तभी अपनी मा से मिल पाएगा न इसके लिए दोबारा चाकु उठाना पड़ेगा दूसरा कोई रस्ता नहीं है नहीं उठाएगा तो कभी अपन इस लिए गुस्सा आगया कोई बात नहीं कोई बाद नहीं तुम्हें जीना है अच्छी दर्भाइव से जीओ और इसके लिए इनकी बातों को मानना घलत नहीं है तुम सूरी के बारे में नहीं जानते हैं पाप रे सूरी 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 वो बहुत बड़ा गुंडा होगा लेकिन मैं गुंडा नहीं हूँ चाचा मैं उसके पैर पकड़कर कल माफी मांग लूगा तुम्हें देखते ही माफी मांगने से पहले ही तुम्हें मार डालेगा कुछ उठाओ मारफीट करो कुछ भी करो मुझे अपनी माँ से मिलना है मैं जा रहा हूँ करो मुझे अपनी माँ से मिलना है मैं जा रहा हूँ मुझेट अपनी मेदास अपनी मैं एओ अपनी मा उड्य कि अपनी माँश वें अ अपनी म new खड़ेई अपनी बाव ल.' कि मां अपनी मां को ढूंडने जा रहा है इतनी रात को अपनी मां को कहां ढूंडेगा मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है में बाहर निकलूंगा तो मारा जाओंगो कहके दरा रहे हैं कि मुझे अपनी जान की परवा नहीं है मैं अपनी मां से मिलना चाहता हूं कि कीरी करेको कि मुझे तो मैं मां से मिलना है तो जिन्दा रहना पड़ेगा जिन्दा रहने के लिए चाक उठाना पड़ेगा सुरी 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 क्या हुआ तुने क्या हुआ कौन थे कुस्तो बोल बोताना कौन थे वो कौन थे वो लोग सुरी बन्लो यहां पहुच गया है चोड़ना मत उसे खट्प करतो उसे चोड़ना मत भार डालो हादें चला बार डालो जाला पर फेख्ट कर shops अअएंग नह जडिए राफ然後 जड कर सकते हैं कॉào भॉज़ एम ! ऑालियी ! हाइज! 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 आएज! हाइज! अएज! बाले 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 बा ioèес प्रिंदीकाफ। आजदीकाफ। प्रिंदाफ। स्पीड़ा ऑ्रिंदाफ। ऋरिंदा तर मैं हूँ मैं हूँ देखो घबराओ मत बल्लू घबराओ मत देखो बल्लू हाथ में हाथ में चाकू उठा लिया ना अब तू मां से ज़रूर मिल पाएगा मुझे माँ ज़रूर मिलेगी ना हाँ मिलेगी ज़रूर मिलेगी आनन्द आनन्द तू किसको डून रहा है माँ को डून रहा है मैं तो हमेशा दर साथ हुना तू चाहता थाना में तेरे लिए नाच्छू ले मैं नाच्टियूं मैं तो हमेशा थाना में तून पहा है मैं तून रहा है तून रहा है कर दो कि दो अबसे ओर स्वाई बढसे के बहांड़ा है कर दो कर दो बहाँ खर सब्सक्राब एक दो कर दो एक आरिड़को पिरामल साब आप जो बोल रहे हैं क्या वो सही है मैंने आपके साथ सारी बातें करके एडवांस देखके एग्रिमेंट करके दुकान लिये आपको बराबर भाड़ा भी देता आ रहा हूं मेरी वज़े से आपको कभी कोई तकलीफ हुई है क्या एग्रिमेंट के मुताबिक ए एक साल साथ महीने तो अभी बाकी हैं अभी आप अचानक अभी तो पिक अप लेना शुरूर किया था अभी खाली करने के लिए कहेंगे तो नहीं दुकान कैसे डूड़ूँगा मैं पागल बुटे क्या साथ भी तेरे को नहीं जगे ढूड़के देगे अरे यहां पर रेल खुलम यह है तुरो अपने एडवांस वापस लेके जा ऐसा यह कह रहे हैं लेके जा और तूसी जेगा डूड़ूड एक्रिमेंट खतम हो गया यह समझ ले क्या बोला यह कैसे हो सकता है एक्रिमेंट बनाते समय तू साथ में था क्या दसकत किये थे सुनिये पीरामल जी अगर मैं केस लेकर कोट में गया न तो जीत मेरी होगी तू कोट जाएगा यहां एक ही कोट है सूरी कोट समझा बलू तेरे साथ है इसलिए तू हिम्मत कर रहा है इज़त से जगह खाली कर दे नहीं तो मैं तुझे खाली कर दूँगा जा जा कर बोल द कर परतान से उने कर दोके भी ठाना जाथ कर दयते मैं फैसओ ऑलन दोजदीन महां कोट से उना वालिव सरा कि पाल गृ़क्षो ग्हां भीरस जाफित पाला के बोलुझे वृक्तिकыт मैं तोन तोसया के थानते हैं तोस्भक्त हैं उने तोस्दक्तूमत का सट स又 सुन तुम्हारा भारा सूरी हमने सभी जगे पर ढून लिया है लेकिन सूरी कहीं पर नहीं मिला केशव के आदमी उसके साथ है क्या हो आधियार बहुत दिनों से काम में नहीं आया था ना इसलिए इस पर जंग लग गया है धार लगाने की सोच रहा हूँ, है, इस पे धार लगा रहे, क्या बात है सर, आप यहाँ पर कैसे आए, सोरी, तुम से समझाओता करना चाता है, समझाओता करेगा, अरे ये मेरे साथ रहता था, और इसने मुझे धोखा दिया धोखे बास, केशाओ, सोरी कौन है, तुम्हारा भी नहीं है, तो ये आपके साथ आकर सही वक्त देखकर, मुझे खत्म करके, मेरी जगह लेने की सोच रहा है, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, ये बात तो आप अच्छी तरह जानते है, खेर छोड़िए सर, क्या लेना पसंद करेंगे, केशाओ, मैं टिवटी पर भाइस, आप मुझे देखें, गल्ती हो गई है, मुझे आप माफ कर देजे, माफ कर दीजे, मुझे गल्ती हो गई है, मुझे पता है, तो कोई बहुत बड़ा प्लान करके आया है, नहीं, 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 मुझे मुझे माश्क मत कीजिए, मैं आपका नौकार हूँ, भाई ह उसको बोल दीजिए वो आप ही की बात मानता है सिर्फ अब समझ में आया चुआ क्यों बिल्ली से गिरगिड़ा रहा है बन्लू के साथ जाओ बोल कर आप सुरी के साथ रिष्टा रखते हो केशो जी यह सुरी लोमडी की तरह है उसने आप से समझाता किया है तो कुछ ना कुछ बड़ा प्लान करेगा वो उसको कोई सपोर्ट नहीं करता है इसके पहले वो मेरे पास यहीं पड़ा रहता था पुर परानी बाते भूल सकते हम नहीं भूलेंगे अपकी बार उसे नहीं चोड़ेंगे यह बिल्कुल सही कह रहा है आपने जो भी काम किये वो सब घलाप है मेरी बात सुन वह कह रहा है कि मैंने घलती किया है मुझे माफ कर दो पेर पकड़कर गड़ड़ा रहा है फिर क्या कि बल्लू मेरी बात नहीं मानेगा है वाल यह लोगसता पेपर का ऑफिस है तुमने आपनी मा का नाम क्या बताया मीनक्षी है अड्रिस वो एड़िस क्या है रूम नमबर 17 17 तुकह रहा था नहीं यहां तेरा कुछ पैचान वाल उसका नाम क्रिश्णा है मैं उसी को ढूण आपका बेटा जरूर मिलेगा चिंता मत कीजिए सुनिए भाई लापता का एडविटिजमेंट देना है कहां पर जाना होगा राइट में तीसरा कैविन आए उंकार ठीक है बैट आए मैं जाकर वो फोटो लेकर आती नहीं वो मेरे पास एकी फोटो था वो भी मैंने दे दिया मुझे वो फोटो चाहिए बैटी तुनिए माजी मैंने उस फोटो जैसे दस फोटो बना कर रखे चलिए ऐसा लगता है कि मैंने आपको पहले कहीं देखा है मास्टर का घर उस गुंड़े ने क्या कह था खाली नहीं करेगा लेकिन आपके आने के बाद मेरे आने के बाद सब लोग डर कर भाग गये थे मेरे नाम से लोग डरते हैं मेरे आते ये खाली कर दिया सर मुझे अपनी मां को ढूंड़ना है कृष्णा ने सब कुछ बता दि मेरी मा मिल जाएगी ना सर अरे जरूर मिलेगी इसलिए पैसा देकर दिया है हमने सुनिये आपकी बातों से तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं खुद ही जाके उसे ढूंड़ने से आपकी पोजिशन कम हो जागी आपका दिवा मैटर हम पेपर में च्छापेंगे उसे देख जरूर मिल जाएगा अब चिंता छोड़िया घर चलिए चलिए मिल जाएगी ना अरे मिल जाएगी यार अब अब एक लोग सत्ता पेपर दो का ना तिरुन वल्ली डिस्ट्रिक का मनंच पट्टी गाव चलो मंदिर चलते हैं क्या बल्लू भगवान से क्या मन्नत मांगी बैने भगवान से मन्नत मांगी कि मेरी मा जल्दी मिल जाएग इसलिए मंदिर जाता हूं उदर देखना रोड रोदर आ रहा है कर दो का डिए का सुबहसुर इसा थोपड़ा दिखा दिया अरे खामका तो परिशान हो रहा है अरे आपसे बात करना चाहते हैं अब अ रही है कि पुलाए तो मैं थे देखो विसके पूछना था मैंने चार सवालों का जवाब देने कोई तुम सही कह रही हो लेकिन मैं गुंदा नहीं हूँ इस मुंबई शहर ने बना दिया कैसे तुम क्यों जानना चाहती हो तुम्हारे दिल में प्यार रहम होता तो तुम चाकु नहीं उठाते तुम्हें एक तकलिफ हुई तो तुम उसके लिए इतने परेशान हो गए कि तुम मुझे घलत समझ रही हो मेरे दिल में भी प्यार है रहम है कि मैं इस शहर में क्यों आया जानती हूँ हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है दो हुआ है मैं कर दो दो कि मैं जानती मंदिर पता तुन ही बता है था का है वो सन्यासी, सन्यासी सून क्यों नहीं रहा है, अरे हाँ वो बोल रहा है नाम बदल दिया है, क्या नाम बताया था, आहा, संतोशी संतोशी संतोशी, वो तो अभी भी नहीं सुन रहा है एसा तो नोग फिर से नाम बदल दिया हां कोई बात नहीं अरे भरे है केत मगर खलियान नहीं बहुत संपा क्या बात है आज तो बक्रा मिल गया बह्त है दिल पर नियत नहीं हरी यह कोक तब्यात नहीं संतोशी कर दोस्ता इसलिए और मैंने उसे काम दिलाया था क्या मुझे भी काम दिला आ सकते हो लेकिन उसके लिए पैसे लगेंगे भाई हाँ मेरे पास है और तो पैसे है तो चलो ना चलते हैं सच कह रहो पैसे है खर्चा करोगे ना तो चलो संतोशी आठ बजी आएगा और आने के बाद वो मुझसे जरूर भी लेगा भाई चलो चलकर हम लोग बिर्यानी खाते है बैठकर वो जरूर आएगा चोटू क्या है दो प्लेट बिर्यानी देना अभी तुका कर गया था गदा मुझे नह काके गरब पादी लेकर रहा जल्दी जहाना फ्री में मिल गई तो गोनी भर-बर के बिर्यानी खाएगा पेटू गहीं का चोटू पीन हाफ फ्राई दूसरे के पैसे का है तेरे बाप का क्या जाता है कम से कम इसने प्लेट तो छोड़ दी चोटू कितना हुआ बहतर आपके पास चुट्टा है क्या देखो कैसे काटना शुरू कर दिया भगवान भी अच्छे लोगों को यह उठाता है ऐसे वेइमान को छोड़ देता है यह लिजी चिल्लर कहा तो रूपिया दे रहा है यह ले 75 रूपिया तीन रूपिया तेरा टिप्स मेरे बागी पैसे तुम यह पर बैठो मेरा पेट हो गया है तुम यह पर बैठो मैं जाता हूं तंतोशी को बुला कर लाता हूं और अपला 500 का चुटा करा कर भी ले आता हूं तब तक तुम यहीं पर बैठो चीक के ओ पेट है मेरा भरा फिर भी दिल है नहीं भरा और पेट है मेरा भरा अरे छोटो अच्छा गल्ले का पैसा लेकिया आजा अभी लेकर आए चाचा पैसे लेने के नाइपर बोर अबर आ जाता है कौन है यह मेरी दुकान को गूर गूर के देख रहा है अरे भाई दर आ यहां आओ आज दर आओ जाव यहां बेट की क्या कर रहा है ऊपर जाने की जल्दी है क्या जा वह जाके बैठ नाई मेरा जांवाल मुझे नहीं देखेगा को चल जाएगा है शक्राने तक वहां जाके बैठ जा fait यह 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 दूद वाले को दे देना मैं नमाज पढ़के लोटूंगा तब तक तु दुकान का ख्याल रखने यहां ख्याल रखने जैसे चीज क्या है कि अधार के चाट वह क्या राद भर यहां सोता रहा चल जाके उसको ठाके लिया थीक चल जा मेरा दोस्त नहीं आया क्या कोई नहीं आया चलो जाटा बुला रहे बूस्त की यह ले खा ले चाटाट ने चाय-और पाव दिये थे तो मारा दोस्त नहीं आया क्या नहीं वह नहीं लगता है मेरे गाउं की बगल वाला है क्यों भाई हीरो बनने के लिए यहां यहां काम करता है उसने का तू भी आजा तुझे भी काम दिला दूंगा इसलिए मां को बिना बताए यहां आ गया था यहां वहां बहुत भटका फिर चाचान मुझे रख लिया पेट का सवाल है ना यह चुप पता चल गया यह शहर कैसा है तेरे जैसे सीधे आदमी का मुमोई में कोई काम नहीं अच्छा आप गाउं जाने के लिए तुमारे पास पैसे है ना वह कैसे रहेंगे कल्लू आकर सारा पैसा लूटकर चला गया चाचा मुझे पैसे नहीं चाह वक्त नहीं चाहिए एक वक्त दोगे तो भी चलेगा कुछ बोल रहा हूं तो यह सुनी नहीं रहा है काम के लिए बहुत लोग है तुझा चाचा कितना सीधा लड़का है इसे काम पर रख लिजे ना ठीक है मैंने इनको काम पर रख लिया अब तो आप खुश है न साब आप जाके बसका दुदार करो जाओ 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 जल्दी यह सब पकड़िये पकाड़ लोगा तो दूद के उपर ठकन रख दिया कि इशो भाई यहां कैसे तो जाके वहां खड़ाओ जाओ जाओ गया भाई केशो भाई यहां पर आए हैं कोई खास बात है क्या हां बताता हूं बताता हूं अ जाओ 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 अधिसरी चापू मार किया जाओ तुन्हें मैंने केशव को खत्म कर दिया तुम कहीं भी मत जाओ सिधा यहां आजाओ सारा इंतजाम कर देते हैं तो सिर्फ मेरे दो सवाल का जवाब दे मटर करने के लिए किसने कहा कितने पैसे मिले मैंने उन्हें चाकू नहीं मारा जोटी कसमत्त बता अगर तुने सच नहीं बताया तो तुझे मैं उल्टा लटका कर मारूंगा समझ गया सर नमस्ते सर तुम कौन हो कि नमस्ते साफ कौन हो तुम चय वाला कादर भाई है 순सा स ist हम कि मैं उस लड़के को जानता हूं बहुत अच्छा लड़का है उसका कोई कुसूर नहीं सर यही बताने आया एक आदमी अच्छा या बुरा है ये पैसना करने वाला चया वाला नहीं पॉलिस वाला होता है क्यों सर किसी अच्छे आदमी 코 pronoun में के लिए घात MP2 tu उसको समझाया है तू यहां नहीं रह सकता बहुत सीधा है वो बस पकड़ने के लिए खड़ा था इतने में लफड़ा हो गया और पुलिस उसको पकड़ कर लिया ही इस लफड़े में उसका कोई हाथ नहीं है सब कुछ मैंने अपनी आखों से देखा है यही बात साहब को बता है क्या यह शहर है मुंबई शहर कहते हैं इसको यहां कुछ भी देखो तो गलत ही दिखता है कि समझ गया भाई तेरे साथ हैं इसलिए बच गया चुप-चप गाउं की और निकल लिया खुदा आफिश्य तू मुझे पेटे की तरह लगा इसलिए तुझे बचाने के लिए यहां चला आया हिमत रखो बेटा अल्लाह तुम्हें सलामत रखे हिमत रखो क्यों किसने चाकुमारा तुम्हें पता नहीं असली मुझीरिम को पकड़ो और उसे अंदर ढालो मैं तेरी बात नहीं सुनूंगा जब देवा बोलता है तो सबी सुनते हैं समझ गया आप जितना आसान समझ रहे होतना आसान नहीं है वहां कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगा डौकिमेंट्स गलत हो गया तो मैं तो गय नहीं हरकत मुझे पसंद नहीं है जब देखो हाथ उठा देता है अरे इसे मारकर क्या मिलने वाला है हमें ले जाओ इसे जाना अरे जाए यहां से आओ इस्पेक्टर क्या बात है कैशो के अटाइम टू मडर वाले केस में पोलिस को सूरी पर शक है ठीक है मैंने सूरी को छुड़ाने के लिए बहुत से लोगों को अंदर डाला था यह बात एसी की तक पहुंड गई तो करना है क्या है अब ही अरतालिस घंटों तक सूरी को अंदर रहना पड़ेगा बाकी मैं समहल लूँगा है सब लोगे दरा तुझे आदमी चाहिए ना मैं देता हूँ इसे ले जाओ इसको ले जाओ इसको इन सब को ले जाओ तुम लेकिन सूरी पर हाथ मट डालना यह नहीं होने दूगा मैं यह सुरी मेरा छोटे भाई की तरह है उसने मेरे लिए क्या क्या किया पता है तुझे जाओ यह जलो ला हाप लेट बिरियानी तेरा नाम क्या है मेरा नाम तेन वली जीला मुंचपट्टी गाउं का अनन सागर पीन कोट नंबर भोल गया यादे यादे छे साथ दो जब तक तुझे अपना नाम बताएगा तो जिस ग्रह को चाय देने जा रहा है ना वह ठंडी हो जाएगी इसलिए सिर्फ तेरा नाम बस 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 चाह नाम रखूं इसका बड़े बालवाला बल्लू आय दो Mr. does the talk रहा है प्रात्ना कर रहा हूं इसलिए बालू भगवान को लेकर मूर्दा लेकर रहे रहा है मूर्दा ऀक चारएक है क्या क्या यह मूर्दाया शंछांगाट ले जा रहा चाचा ये कैसे हो सकता है हमारे गाउं में कोई मर जाता है तो सब लोग रोते हैं मेरे पापा गुजर गए थे तो मेरी मा बहुत रोई थी रो रोके उनको बुखार आ गया था की इंव लेकिन चाहिए उसकी आत्मा को तो शांती मिलेगी इसी लिए यहाँ पर उसके सारे रिष्टेदार उसे खुशी बना कर विदा कर रहे हैं प्छिन रिष्टेदारी नहीं स्यल्ड़ executed हैं अब जैसे कि उसके अगल बगल वाले उसके दोस्त वो सब खुशी-खुशी उसे विदा करते हैं आकर ये भी तो एक पुन्या का काम है नहीं पापा गुजरे तुम्हें नहीं नाचा उनकी आत्मा को शांती मिलीगी कि नहीं मेरी माँ को सोने के कंगन दिलाने के लिए चाचा के दुकान के अलावा दूसरी जगह भी काम किया अरे वा बल्लू नया बूट नया पेंड नई शेट कमाल का लग रहा है बहुत अच्छा लग रहा है हां चाचा आप तो अभी तक बदले नहीं मैं धंके कपड़े पहनू ऐसा चोटू ने कहा तो यह इसकी कारस्तानी है आप मेरी काभिलियत का इस्तेमाल तो करते नहीं हो ए सुन सुबह शाम जो तुमको पांच किलो आठा प खिलाएगी और मैं खाली आत नहीं जा रहा हूं उसके लिए एक चीज लेकर जा रहा हूं जानते हैं क्या ले जा रहा है यह तो बहुत अच्छे हैं इसी के लिए पैसे जमा किये थे चाचा तुम चलो यह लो जब पहली बार तुझे देखा था न तो लगा था कि तो किसी काम का नहीं है गाउंवाला समझ के काम पर रख लिया था तुने तो कमाल कर दिया इसलिए किसी को लंबाई और शकल के हिसाब से नहीं तोलना चाहिए अरे लंबाई की बात तो करना मत वना तुझे भेज दूँगा अच्छा बल्लू तुने मेरी दुकान के साथ-साथ और जगह भी काम करके पैसे जमा किये और तुने जो अपनी मा के लिए सोने के कंगन खरी दे है ना इससे मुझे बहुत खुशी है बहुत गर्व हो रहा है अस्ता चोड़ बल्लू इतने दिन तक मुझे बेजने की बात नहीं करें तो यहीं कह रहा हूं अज़ा सुनो बल्लू मेनने देखनी क्या ज़र अपने बोल दिया ना लूँ-चैला में तो चला में तो चला में तो on रूंगा रुको अहां जा रहा है चाय भाई चाचा की दुगान की चाय है जा जा के अंदर दे दे जा जा आज मैं ऊपर आसमा नीचे आज मैं आगे जमाना है पीछे टेल मी ओ खुदा अब मैं तो चला केशाब में पुलिस इसको पकल कर लेकर कई थी पैसे अभी तक नहीं के जवाए तुने एई पैसों के लिए तो बार बात में फोन नहीं करेंगा बाइचाय किस हाथ से चाय दे रहा है दाए हाथ से देना किसी भी हाथ से चाय दूँ चाय हुम ही जाएगी ना मुझे नहीं पीनी आचाय मैं तो चला मैं कॉन बोल नहीं पता है ना यह दूट से आगे फोन पर बात नहीं करूंगा यह फॉरल टीस लाख रुपए भिजवा दे समझा एंश उन्य के कंगन कैसे मिले हाँ किसको अपनी हूश दे रहा है ऐसा मत कही है यह मेरी मां के लिए एक कज भी पूछिओ तुह मां मां लगा रहा है यहले जब से मैं देखे रहा है फांगल के तुमें मेरी मां के से स्थेफ़िक है trees अगर लो इसे छोड़ उसे अरे छोड़ उसे छोड़ ना अरे चाहे देने वाले लड़के को क्यों माता है तू उठाओ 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 एए इतना गुस्ता क्या हो रादा किस कमीनी के लेली आरे किसके लिए भी ए कि खित पार कब खित欸 हु Vegas मैं क sporह तो डजब इत कि रिप अन्हुलमा बुम्होह हादा! कि रिजिए और रन अами कि रिजित ए बुम्हों कि रिफ आज इसको खत्प कर दी देता हूँ चल्दी लाग, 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 च अजएंई, अजएंई, अजएंई इंएंई भुच्छः इंएंξर घुषंप भल प्रहा यंवाल करते हो के लुझा के लोंगना, तो कैसे अूँ सुटिन का। सब्सी है, सब्सी है, स newcom्राव! मेल! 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 अजल कि अकु झाशे। मेरी बाग के बारे में घलत बोला हात है का आपके गाउं का नाम क्या है मुनांच पत्टी हां मुनांच पत्टी हां थेन्यवेल जी अदे अपने मां को रूणार हो नाdessu तुमको केसे पता चला हिजुको पेपर में पड़ा होगा कि आपका दूसरा नाम भी है क्या दरसल मेरे नाम बल्लु नहीं है मेरा नाम आननसागर है मेरी माह मुझे आनन बुलाती है वो चैयवाला छोटु मेरे बड़े बाल देख्के बल्लू कहने лиगा और और आनन सागर ही बल्लू हाँ हे, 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 रुको, रुको बल्लू, आतन साखर, रुको, आपकी महां मेरी करपड़ी रहती है, रुको बल्लू माजी, माजी, मैंने आपकी लडगे को ढूंड लिआ है आपका लड़का मिल क्या है भल्लू ही आनन्द ही पल्लू है श है मिस्टर बलू मिस्टर बलू मैडम आप है इंटर्व्यू लेने आई है पेपर वाली हो तो सोचेंगे बता हो अब टेंचन मत लिजे मेरे दुकान की चाय पीजे मैं आपको श्पेशल बना के देता हूं अब दुकान का इंचाट में हूं प्लीज छोटो मुझे उसे जरुरी लड़की को देखता हूं ना तो मेरे दिमाग में कुछ-कुछ होने लगता है इसका इलाज क्या है मैं चल्ड़ खाने जाके किसी डॉक्टर से मिल अरे रहे ए बल्ला तुम का मैं तुम कहां ठूटा है कादर भाई को मारना नहीं चाहिए था तुझे तो आप भी बताव मै एक बार मैं उसको चेतावनी दे चुका था लेकिन कादर भाई वो चाय वाला सुत्रा नहीं इसलिए मैंने उसकी पिटाई कर दी अभी वो होस्पिटल में लेटा होगा अब बल्लु डरेगा तुमें जो भी क्या वह घलत है या भाई आप समझ नहीं रहे हैं हमें भी जीन को उसका बॉडिगार्ड बनाया था आज वो सब उसके आदमी बन गये हैं यह पता है ना आपको अरे तो मुझे क्या करना है आप कुछ नहीं करेंगे मैं ही बल्लु को खत्म कर दोंगा इसके बारे में बात में बात करेंगे बल्लु जो है अभी तुझे पूरे शहर में ड टिकिट लेकर घुनते हैं मेरे बलेट के पैसे भी वेस्ट हो जाते हैं अभी वी वक्त है आप मेरी मदद करो वरना मैं अपनी खूबी दिखाना शुरू करूंगा तो आप मुझे दोश मत देना अंकल क्या बगवान आप बच्चों की आवाज में अंग्रेजी बोल रहे ह अंकल क्या बात है यान पेटी उची है मुझे उसमें पैसे डाल ले आप मेरी हैट कीजी एक काम करो इस पैसे को अंकल के पास रख दो अंकल पूजा करने के बाद खुदी पेटी में डाल देंगे नहीं नहीं मैं खुट डालूंगा सुन रहे हो ना एक छोटा सा बच्चा तुम्हें उपर उठाएंगे तुम्हाराम से पैसे डाल देना आजाओ अरे वाप वजर है पापा की चावल की दुकान है नहीं नहीं चप्पल की दुकान है ओके छटू थैंक्यू तुझे थैंक्यू कहना ही पड़ेगा असली है या नकली है देख लेंगे यह सच में सोन पानी चड़ा हुआ है दान पेटी में पैसे डाल दिये ना संयासी वह लोग चले गया क्या शन्यासी में नहीं हुँ में संयासी नहीं संतोषी हुँ मादbaarं थैञ ही लोगों को खाने के लिए दो मुठी धान नहीं वह कहांने के लिए और तु नहीं मिला वह तूसी वक्त आया अरजयंट काम के लिए औफीस वालों ने मुझे अर्थरोड भेज़िया तोया यां क्या मतलब यह सब जित की यार अभी भी तो उसी काम में है तेरी सवाल पूछने की आदत नहीं गई यार अचाया सब चोड़ में नक्षी मामी कैसे गया क्यों अगर इस अडरेस पर रहोंगा ठीक है अगर इस अडरेस पर नहीं मिल में प्रयादस तो पता तो अचायो हुआ अदमी अरु पाप नहीं आता है मुझे एक जरूरी करके जाना है रुकों बात में मिलता हूँ पिकने शरायम बरदाय सुरक्रियाया नम्मोदराय सकलाय जगत मिताया नागा दनाया अद्दार्णी बात में बात में आता है जरुड़ी चुक्रिया नम्मोदराय प्रवश्च रखता अद्दार्णी बात में मुझे एक जरुड़ी आता है झाल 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 क्या जुआ छुआ जुआ मुझे अपने दोस्त से बात भी नहीं करने देते कैसे जिन्दगी है आनन सागर कहां चला गया तू यहीं तो छोड़ कर गया था लगता है भगवान का भक्त बन गया है मंदिर में कहीं बैठा होगा मिनाखी मामी कि घृ हाँ अनन पर कहां हरे यहीं तो था यहां को दोगाा चले पेले thorough मामी और तुन कोई लई ने चलता है और तू कहता है कि वो मिला था रूई के मुझे अपना यड्रेल दिया है ज़ा देखिए चलते है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 झाल झाल। मेरे रास्ते में आये था क्या मैं तो अपने रास्ते जा रहा था तू नहीं मुझे परशान किया चाचा मेरे बाप की तरह है तुने उनको क्यों मारा क्यों टाइम वेस्ट के प्लाएं अरे खत्म करते उसे अपनी मां के लिए कंगर लेके गाओ जा रहा था पर तूने जाने नहीं दिया अलू कि वो अ मेरी का लड़ि नहीं थि देवा की थी मैंने तुल्हे कुछ भी नहीं किया फिसीर देवा ने कि भाइ सूरी को बल्लु ने मार दिया सूरी को बता दिया है तरी भाइब है यहाई उसको बुलाई यह न यहां आनन नाम का कोई आदमी नहीं रहता है नहीं सापची वो डर के मारे अंदर बैठाओगा आप उसे बुलाएं ना सापची मिला बेटा अनन देखो मा आई है उसे ढूंडने के लिए गाउं से अकेली आई है चाचा प्लीज उसे बुला दीजिए ना चाचा मैंने कहा न कोई आदमी यहां नहीं रहता तो बेकार में क्यों परिशान कर रहे हो चलो जाओ अरे सुनो तुम्हारा लड़का कुछ को समझता क्या है आधी रात में अंजाने लोगों के साथ आता है गुंडों के साथ में आता है उसको ढूंडते हुए पुलिस भी पीछे-पीछे आ रही है उस दिन आनंद नाम के लड़के को लेकर आया था लड़के को ढूंते हुए उसकी मां ही है यह शिवा हमारे परिवार में पैदा होने लायक ही नहीं था पता नहीं कैसे पैदा हो गया देखिए ना आनंद ने जो एड्रेस दिया था वह गली नंबर घर नंबर सब लिकिन यह चाचा मना क्यों कर रहे हैं तब क्या करूं हा मामी सुबह जब आनंड मुझे से मिला था था तो यह कह रहा था कि वह सुबह शाम मंदिर जरूर आएगा मामी चलिये वह रहुनान मिलेगा हार मामी सलिये चलिए चलिए मेरा बेटा जरूर यहां आएगा ना उसने मुझे कहा था कि सुबे शाम मंदिर में जरूर आएगा आज चाहे जितनी भी देर हो जाए मैं उससे मिले वेगर जाओंगा नहीं आप यहां बैठ जाए मैं भी बैठता हूं क्यों मामी आप आनन्द को लेकर गाओं चली जाएंगी या मुंबई में उसी के साथ रहेंगी नाई बापा बहुत डर लगता है यहां हम किसी को जानती ही नहीं तुझ जैसे लड़के के लिए यह शहर ठीक है बेटा मेरा बेटा मिलते ही हम लोग गाओं चले जाएंगे यह से बात करना चाहता है आप यहां रूके में आता हूं मैं तुरंत आ जा रहा हूं मामी आप घबराईयों मत यहीं रही है क्यों सर फूल वाली से भी पैसे वसूल करने शुरू कर दिया क्या बात है सर सुबद छेतुला सोनी की चैन खीची दिकाएं कौन सा चैन सर साइकल की में दोस्त की मां आई है सर वो अपने बेटे को ढून रही है यहां मेरे अलावा किसी को नहीं जानती है सर सिर्फ एक दिन छोड़ दीजिए मैं खुद ही आ जांगा सर तू प्यार से सुनने वाला नहीं है बताता हूं तुझे सिर्फ एक मिनिट में आता हूं सर क्या हूँ क्या है कि ऑफिस से कुछ अर्जन काम के लिए बुलाया है मैं अभी जाकर आता हूं अपरे बाप तुमुझे होट केला चोड़कर मज़ा बेटा नहीं मामी मैं यूं गया और यूं आया लेकिन मेरा बेटा जरूर आएगा मामी और मामी आपको पता है आनन्द ने अपना हम पनी बदल लिया है आप कहीं मत जाएगा यहीं रहेगा वह आपको यहीं पर मिल जाएगा ठीक है ठीक है यहीं रहेगा कहीं मत जाएगा आणंद जरूर आएगा मामी इस तुम लोग को मालूम है ना मैं सुबध शाम मंदिर जाता हूँ सिर्फ आज के दिन मंदिर मज जाओ सुनो मैं बिना खाय रह सकता हूँ पर बिना मंदिर जाए नहीं ना के मंदिर जाएंगे बन्लो मेरी बात मानो समझने की कोशिश करो अभी अभी सूरी को खतम किया है तुने, उसके लोग तुझे ढूंड रहे होंगे, हमारे घर पे उनकी नजार होगी, इसलिए मैं तुझे जाने से मना कर रहा हूँ, यह जगा सेफ है, कल सुबह चलेंगे ना अभी तक यहीं है, आनन्द नहीं आया क्या, उसने तो कहा था कि वो जरूर आएगा, ओ, हो सकता है बारिश की बज़े से नहीं आया होगा, पर आप यहां बारिश में क्यूं बैटी रहीं, आपको कई मंदिर के कोने में बैट जाना चाहिए था ना, अरे आपने खाना खाया क की नहीं, आप खाना कैसे खा सकती हैं, मैं भी नहीं आया, आनन्द भी नहीं आया, रात में भी खाना नहीं खाया होगा, ठीक है चलिए, कुछ खा कर आते हैं, चलिए मामी, आज किसी भी तरह आनन्द से आपको मिलाओंगा, यह मेरा वादा है, मार्टी मामी, मिलाक्ची मा और कितनी देर मुर्दे को यहां रखके बैठेंगे, दूसरी जगे भी मुर्दा उठाने के लिए जाना है, क्यों साब, मुर्दा उठाएंग्या? भाई साब, एक मिनट रुक जाएं, इस मार का एक ही लड़का है, वो अभी आता ही होगा, उसके बाद उठाएंगे बार-बार बोलते रहता है, कि अभी आजाएगा, अभी आजाएगा, लेकिन वो तो अभी तक नहीं आया, सुनो भाई, मंदिर के सामने मुर्दा रखा है, इसे जल्दी से हटाएंगे, अभी ले कर जाते हैं, ठीक है, जल्दी कीजे मामी, आनद ने कहा था कि वो रोज सुबह शाम मंदिर आया करता है, कल से वो नहीं आया, अब मैं क्या करूं मामी हे भगवान मुझको मेरी मा से मिला दे, हे भगवान मुझको यह गाड़ी को क्या हुआ, रात के लफड में पेट्रोल डलना भूल गया, बगल में पंप है, भरवा के लाता हूँ, ठीक है, तुझा के पेट्रोल डला क्या, मैं बगल में मंदिर जाता हूँ, अरे मेरी बात मान यहीं पेट्रोल पंप है, गाड़ी में बैट पेट्रोल कि तुझे प्यार से बिठाया था साहब जी आने से पहले ही माग गया तुने तो कहा था कि शहर में तेरा कोई रिष्टदार नहीं है तो यह कहां से आगया यह कुछ दिन पहले ही गाहूं से आई है यह मेरी मा की तरह है सर कमसे कम उनकान तीन संस्कार्ट तो करेंगे यह इसका रिष्टदार है क्या मुझे क्या पता सर हमें पुलाया हमाग है बोला मुर्दा उठाओ पैसे देंगे बाके हम कुछ नहीं जानते कि इस मुर्दे के नाग की नतनी या काम की बाली चुराई क्या बोल रहें सर मैं बगवाण की कसम खाकर कहता हूं यह मेरी मा की तरह सर कोई अपनी मा के गहने चुराएगा क्या सर यह से कविना इंसान है मुर्दे की भी चोरी करता है तू कहानी हमें मत सुना चल पूलिस ट्रेशन में सहब जी को सुना सर मुझे एक मौका दीजिए उस बेचारी के यह पोई नहीं है सर मैं आपके पैर बता हूं मुझे एक मौका दीजिए तो बहुत अच्छी आक्टिंग करता है चल पूलिस ट्रेशन सर रुकिये सर मैंने पूलिस बहुत बहुत है बहुत है रुखना नहीं है घुटींगे इस तो चुब शॉनें रुकित यह आप लोग चुपचाब मुर्दे को लेकर जा रहे हो जो मरा है उसका कोई रिष्टेदार नहीं क्या पहले कोई आनात मरता था तो लोग रोते थे लेकिन आज कल कोई भी मरता है कोई नहीं रोता है और यह तो वेसे भी आनात है इसके लिए कौन jn तो इस मुर्दे का कोई नहीं है यह कलियोग देखो मरे वह आदमे को अज उठाने के लिए लोगों के पास टाइम ही नहीं है तुम खुश हो जाओ कम से कम हम चाहतों लोग इस मुर्दे को उठाने के लिए तो आए हैं वरना कौन आता है बताओ पता नहीं जब तक जिन्दा थे खुश थे की नहीं थे लेकिन अंतिम समय में हम खुशी से विदा तो कर सकते हैं ना मैं क्या बोलना चाहरा हूं समझे नहीं भाई आप हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि वो हमें छोड़कर चले गए हैं बलकि जब तक हैं तब तक हम उन्हें नाजगा कर विदा करें तो हुझ आएगा वो सामने देखो भाई भाई उस मुर्दे का कोई भी नहीं है जर्द आ के थोड़े धोल कीजे शुरू कीजे शुरू कीजे है अधिश बाद इक गर में रहती ती ना वही दादी है नो हाँ यह श्विता देदी डूम रही थी दादी मर गई यह बात तो श्विता देदी को पता ही नहीं है चल हमें चल के देदी को बताना होगा केशा भाई एक खाबर है बल्लू एक मुर्दे के साथ नाच्ता हुआ जा रहा है चोड़ ला मत इसको उसको फालो करो यह लो यह लो यह लो यह तुम भी लो हरे भाई थोड़ा और दो ना ठीक है यह लो सब रख लो रख लो अरे इसके मुह पे तो मक्ठी घूम रही है इस मुर्दे को अगर अंतिम समय में माला नहीं पहनाएंगे तो इसकी आत्मा बहुत दुखी होगी सुनिये करंट नहीं है थोड़ी देर रुखना पड़ेगा ठीक आप लोग यहीं रुखिये मैं माला लेक्या आता हूं एक माला जेना एक माला तेसर रुपे की कोई भी लेले ठीक है आजा उसे डूंडते हैं चलो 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 भाई है क्या हो रहा है वहां भाई कोई व्याइपी की डेट बॉड़ी है बहुत पुलिस लगी हुई है तो बल्लू बीड में घुशकर भाग जाएगा खत्म कर दूगा उसे चोड़ूगा नहीं आज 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 बल्लू की कहानी खत्म होनी ही चाहिए उस देवा सूरी की तरह ये केशव बेवकूफ नहीं है आज तो उस बल्लू की कहानी को सुनिये करंट आजए जल्दी लेकर यह नहीं तो कभी भी जा सकती है किसी को अंतिम दर्शन करने हो तो जल्दी लड़ी कर दो चलो यह अनात मुर्दा है देखने वाला कोई नहीं है सुनो मानो यह अनात मुर्दा है लेकिन उसने हमें पैसा दिया है वो हाल लाने के लिए पहले उसका इंतजार कर लो आखरी समय में कम से कम बिचार है इसकी शकल तो देख ले अरे पावर फिर से भी जा सकते हैं चल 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 जलवा दे अरे वो कोई क्या इस मा का लड़का है क्या अरे कौन है वो क्या पता चलो हम लोग चलते हैं हां हां चलो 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 उठाओ कौन हो पता नहीं पर खुशी से जाओ आत्मा को शांती मिलने चाहिए क्या भाई सब कुछ पराबर हो गया ना कितने पैसे हुए अब आपको पैसे देने की दरूवत नहीं है एक साहब जी ने दूमधाम से मुर्दे को विदा करके हमें भी पैसे दिये अलो रहा है साहब जी नहीं दे दिये अनन्द तु मैं यहाँ पर कैसी यही सोच रहे न वह क्या है न बेचारी अनात मुर्दा थी मैंने धूमधाम से नाच कर विदा कर दिया वह सब छोड़ मेरी माह तुझे मिली क्या ज्यादा सोच मत हम दोनों मिलकर ढूड़ लेंगे अर्यानन तुने इस मुर्दे के शकल नहीं देखी थी क्या जिस मुर्दे को हमें तुने खुशे-खुशे भी देखिया वह कोई ओन रही थी तेरी माह थी यार क्यों जुट बोल रहे हैं जूट क्यों बोल रहे हैं चुझे नई ढूनना माधं मैं अकेला ठूब लूगा मां के बारे में कोई जूट मालता है क्या हो सक्विए यार मत रखो बेटा यह जो भी कह रहा है वह सच है बेटा एस एक मारा को कभी देखें क्या मेरी मा की की शकल भी देखिया आपने बोलिये चाचा बोलिये अंकल वो दादी श्वीता दीदी के घर पर रहती ती उस मुर्दे के साथ आप नाश्टे हुए जा रहे थे मैंने देखा इसलिए मैं श्वेटा यहां पर लाया हूँ अंकल इस दिन आपने कहा था चाकू उठाओगे तो तुम्हारी मा ज़रूर मिल जाएगी लेकिन चाचा माहतों मुझे नहीं मिली कुछ को सवालो पिना कुछ को सवालो कुछ को सवालो हसते वे विदा करो मेरी माह मर गई यह यह इन लोगों ने मुझे बताया मैं उनकी शकल भी नहीं देख पाया फिर भी मैं उन्हें नाचते घाते हुए विदा किया नहीं रोते हां नहीं रोते मैं कहीं नहीं गई मैं तु तेरे साथ ही हो ना तु रोना बनकर आप तुझे मनारे के लिए मैं नाचूंगी भी और गाहूंगी भी हुँँँँँँँँँड़ के लिए हुँँँँड़ के लिए मा हाँ मा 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 आट आट अब अट बल्लो नहीं तो अपनी मां के लिए चाकू उठाया पर हम ने किसके लिए उठाया प्राइब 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 प्राइब